मेरा जन्म सृष्टि के निर्माण के साथ हुआ था।
आज हम आपको लेकर
पिछले युगों में था, इस युग में हूँ और आने वाले सभी युगों में रहूँगा।
जाने आखिर क्या है चारों किस लिए चारों युग स्वरूप और इन युगों के रहस्य की कहानी।
मित्रों, क्या आप जानते हैं कैसे हुआ चारों युगों का आरंभ
चलिए।
और क्यों बटे हैं चार युग, कितनी है चारों युगों की अवधि, किस युग में किस किस भगवान ने अधर्मियों को मारने के लिए किस किस को रूप में लिया अवतार, आइए हम विस्तार से जानते हैं। मित्रों, ये तो हम सभी जानते हैं हिंदू पुराणों के अनुसार कालखंड यानी समय को चार भागों में बांटा गया है। इसी कालखंड को satyug, tretayug, dwaparyug और kalyug के नाम से जाना जाता है। हिंदू पुराणों के अनुसार ऐसा माना जाता है कि जब भी किसी कालखंड में उस समय की परिस्थिति मानकों के अनुसार धर्म पर हानि होने लगी, धर्म पर असुरों का अत्याचार बढ़ा, तो भगवान श्री हरि अर्थात विष्णु भगवान ने किसी न किसी रूप में आकर अधर्मियों का विनाश सुनिश्चित कर सृष्टि की रक्षा की और फिर तीनों लोकों में धर्म की स्थापना करते रहे। इसके बाद एक नए कालखंड यानी नए युग का आरंभ होता है। तो इस तरह चार युग बने। आज हम विस्तार से चारों युगों के बारे में बात करेंगे। सर्वप्रथम satyug, फिर आता है त्रेता युग, फिर द्वापर और वर्तमान में जो युग आरंभ होकर थोड़ा चल चुका है वो है kalyug. वैसे हिंदू धर्म ग्रंथ के अनुसार चारों युगों का कई बार परिवर्तन हुआ है, परंतु ऐसा माना जाता है सृष्टि के आरंभ होने से पहले कालखंड यानी समय को satyug माना गया। satyug की कालावधि चार सौ चार हज़ार आठ सौ दिव्य वर्ष, जिसे सत्रह लाख अट्ठाईस हज़ार मानवीय वर्ष माने जाते जाते हैं। ऐसा माना जाता है इस युग में मनुष्य की आयु एक लाख वर्ष के करीब रहती थी। साथ ही satyug में मनुष्यों की लंबाई आज की तुलना में बहुत अधिक थी। वो हमें विज्ञान भी बताता है कि पहले के मनुष्यों की आयु और कद लंबा हुआ करता था। विज्ञान और अध्यात्म दोनों का सामंजस्य आज हम यहाँ डिस्कस करेंगे। इस युग में पाप को मात्र जीरो प्रतिशत थी, जबकि पुण्य सौ प्रतिशत थी। फिर भी इस युग में श्री हरि विष्णु ने मत्स्य रूप धारण किया, फिर कूर्म अवतार लेते हैं, फिर बराह का अवतार, बाकी नरसिंह अवतार से आप बखूबी वर्णन होंगे। वही होलिका के भाई हिरण्यकश्यप का वध, जिसकी याद में होली का दहन होता है।
वो इसी प्रहलाद को बचाने के लिए भगवान विष्णु ने नरसिंह का रूप लिया। वो satyug था। अब हम यहाँ सवाल पर आते हैं कि जब satyug में पाप ही नहीं थे तो श्री हरि ने क्यों अवतार लिया? क्या हिरण्यकश्यप समेत ये चारों मत्स्य, कूर्म, बराह अलग अलग अवतार में भगवान ने किसी पापी का संहार नहीं किया? तो हम सृष्टि की रचना की ओर ले चलते हैं। ने जब इस सृष्टि को रचा तो उस समय देवों, मनुष्यों, नागों और गंधर्व आदि के साथ दैत्यों की भी उत्पत्ति की ताकि सृष्टि का सामंजस्य बनाया जा सके, संतुलित रहे। संतुलन को बनाए रखने के लिए satyug में श्री ने शंखासुर, हिरण्याक्ष और हिरण्यकश्यप दैत्य का वध किया और विभिन्न रूप धारण किए। हिंदू धर्म ग्रंथों में मनुष्य के विकास और वास्तविक रूप का भी भगवान के अवतार के साथ वर्णन मिलता है। satyug की समाप्ति के बाद त्रेता युग आता है। इस युग की बात करें तो इस युग में श्री हरि विष्णु ने बामन और श्री राम का रूप धारण कर मर्यादा का पालन किया। बामन के रूप में ढाई पग में पूरी पृथ्वी नापी और श्री राम के रूप में मर्यादा स्थापित करते हुए विधर्मी रावण से अत्याचारों से सृष्टि को आज़ाद कराया, जबकि परशुराम के रूप में उन्होंने अंश अवतार भी इसी युग में लिया। इस युग की कालावधि छत्तीस सौ दिव्य वर्ष, जिसे बारह लाख छियानबे हज़ार वर्ष माना जाता है। इस युग में मनुष्य की उम्र दस हज़ार वर्ष आ गई थी, यानी हर युग में मनुष्य की उम्र घटती रही, जबकि लंबाई सौ से डेढ़ सौ फुट की बताई जाती है। इस युग का मनुष्य पापी होने लगा था और यहाँ ने पंद्रह यानी पचहत्तर प्रतिशत पर थे। रावण, कुंभकर्ण, बलि, अहिरावण अत्याचारी राजा इसी युग की देन है और बलि के अहंकार को भगवान राम ने इसी युग में तोड़ा और तीनों लोगों लोकों के प्राणियों का अत्याचार से उद्धार किया, जिस कारण आज भी राम बल और अहंकार के रूप में अवतरित हुए बलि की कहानी आप रामायण में बखूबी
आप रामायण में जाके बखूबी पूरी विस्तृत जानकारी समझकर वैज्ञानिक तथ्यों पर परख सकते हैं कि इस युग की हर चीज़ प्रमाणित है।
होते हुए श्री कृष्ण ने देह त्यागने के बाद एक बार फिर से नए युग का सृजन हुआ, जिसे द्वापर के नाम से जाना जाता है। द्वापर युग में श्री हरि भगवान ने लीलाधारी कृष्ण का रूप धारण किया। इस युग की कालावधि चौबीस सौ दिव्य वर्ष अर्थात छियासी आठ लाख चौंसठ हजार वर्ष माना जाता है। इस युग में मनुष्य की आयु दस हजार वर्ष हुआ करती थी। इस युग में पाप की मात्रा दस बीस अर्थात पचास प्रतिशत और द्वापर युग को युद्धों का युग भी कहा जाता है। इस युग में धर्म की तेजी के साथ हानि होने लगी, चारों ओर अधर्म पांव पसारने लगा और भगवान कृष्ण ने पापियों का एक एक कर नाश करना शुरू किया। जब महाभारत युद्ध के सारे अधर्मी मारे गए तब युधिष्ठिर को हस्तिनापुर का राजा घोषित किया गया। आपको भारत के हस्तिनापुर यानी मेरठ, कुरुक्षेत्र जो अब हरियाणा में एक जिला है, के साथ साथ अलग अलग स्थानों में अवशेष और हथियार भी अब भी बरामद हो रहे हैं, जो वैज्ञानिक साक्ष्य और इस युद्ध की गवाही देते हैं। के रात तिलक होने के बाद सभी पुत्र अपना अपना कार्य संभालते हैं। इसी युग में गंधारी ने अपने सभी पुत्रों की मृत्यु का जिम्मेदार मानते हुए श्री कृष्ण भगवान को श्राप दिया और यादव कुल का विनाश हुआ। जिस तरह तुमने मेरे कुल का नाश किया उसी तरह तुम्हारे कुल का भी नाश होगा। जिसके बाद पांडवों में ने छत्तीस वर्ष तक हस्तिनापुर पर राज्य किया और गंधारी के श्राप के कारण श्री कृष्ण द्वारिका नगरी की स्थिति दिन बर दिन बिगड़ती हुई। द्वारिकावासी मदिरा पान कर आपस में लड़ने लगे और एक दूसरे को मारने लगे। एक दिन भगवान श्री कृष्ण पूरे यादव वंश के साथ प्रवास कर गए और उसी श्राप के कारण संपूर्ण यादव वंश एक दूसरे के खून के प्यासे होकर नष्ट हो गए। हालात इतने बिगड़ गए कि पूरा यादव वंश ही समूल नष्ट हो गया। एक दिन भगवान श्री कृष्ण एक वृक्ष के नीचे आराम कर रहे थे कि उसी समय किसी शिकारी ने भगवान श्री कृष्ण पर निशाना साधा। क्योंकि भगवान ने मृत्युलोक में जन्म लिया था, इसलिए उन्हें इस शरीर का त्याग करना ही था। मृत्युलोक की सच्चाई है कि यहाँ मृत्यु अजर अमर सत्य है, एक ना एक दिन हर किसी की आनी है। जिसके बाद श्री कृष्ण भगवान बैकुंठ चले गए। वो शिकारी कोई और नहीं, बलि था, बाली था। युग यानी kalyug की शुरुआत होती है, बड़ी रोचक है। जब युग की सूचना, इस बात की सूचना युधिष्ठिर को मिली तो उनको समझ में आ गया अब उनके जीवन का उद्देश्य खत्म हो चुका है। द्वापर युग इस समय अपनी समाप्ति की ओर था, kalyug का आरंभ होने वाला था। इसी बात को ध्यान में रखते हुए युधिष्ठिर ने हस्तिनापुर का राज पाट परीक्षित को सौंपा। खुद चारों भाइयों समेत द्रौपदी निकल पड़े। फिर पांडवों के हस्तिनापुर से निकलते ही kalyug का आरंभ हो गया। आज हम इसी kalyug में जी रहे हैं। इस युग में पाप की मात्रा पंद्रह विश्व अर्थात पचहत्तर प्रतिशत, जबकि पुण्य की मात्रा महज पाँच विश्व यानी पच्चीस प्रतिशत मानी जाती है।
मित्रों, आज हम आपको बता दें, आज हम kalyug के प्रथम चरण में जी रहे हैं। ऐसा माना जाता है kalyug का आरंभ इकतीस सौ ईसा पूर्व हुआ था, यानी अभी kalyug के केवल इक्यावन सौ वर्ष से अधिक वर्ष पूरे हुए हैं, जबकि इसके आरंभ होने में, इसके ख़त्म होने में अभी भी लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ अस्सी वर्ष बाकी हैं। kalyug का अंत कैसे होगा, इसका वर्णन पहले भी ब्रह्म पुराण में बताया जा चुका है। ब्रह्म पुराण के अनुसार kalyug के अंत में मनुष्य की आयु महज घटते हुए बारह वर्ष रह जाएगी। इस दौरान लोगों में देश और दुर्वासना बढ़ने लगेगी। kalyug की उम्र जैसे जैसे बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे नदियां जल के स्रोत सूखते हुए लोग बेईमान और अन्यायी होने लगेंगे, एक दूसरे पर अत्याचार करने लगेंगे, धन के लोभ में एक दूसरे की हत्या करने लगेंगे। इंसान सभी धार्मिक काम करना बंद कर देगा, गाय दूध देना बंद कर देगी, मानवता नष्ट हो जाएगी, लड़कियां बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं रहेंगे। आज तो kalyug की शुरुआत का ही थोड़ा सा अंश बीता है, हम इन सभी कर्मों को बखूबी देख सकते हैं। उनका अपने ही घर में शोषण होने लगेगा, लड़कियों का अपने ही घर के लोग उनके साथ व्यभिचार यानी रेप करने लगेंगे, सभी रिश्ते नष्ट होने लगेंगे। अंधक अपनी चरम सीमा में होगा, तब श्री कृष्ण भगवान पृथ्वी से समस्त अधर्मियों का नाश करने के लिए कल्कि अवतार लेंगे। नए युग का आरंभ फिर से satyug होगा। तो आपको इस युग और चीज़ें कैसी लगी बताना ना भूलिएगा। यानी जिस प्रकार युग बढ़ता गया, पहला युग बहुत अधिक लंबा, लोगों की उम्र युग के साथ साथ घटती चली गई। उम्र घटने के साथ साथ पाप बढ़ने लगे और चीज़ें कद के साथ घटने लगी। ये था गरुड़ पुराण, जिसके अनुसार विस्तृत चीज़ें वैज्ञानिक ढंग से सोचने पर नज़र भी आती हैं। फिर भी ये अध्यात्म का क्षेत्र है, यहाँ सब कुछ संभव है। अध्यात्म और विज्ञान के बीच अनसुलझी पहेलियाँ सदैव बरकरार है। विज्ञान को खोज करने की ज़रूरत है, अध्यात्म को समझने की ज़रूरत है। अध्यात्म हमें अन्याय से मुक्ति कर ज्ञान की ओर ले जाता है। जय हिंद, जय भारत माता की। अगर कहानी आपको पसंद आई तो उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। जय हिंद, जय भारत माता की।